बीती रात होई बारिश ने मौसा में कुछ बदलाव ला दिया है राद बर होई बारिश से तपिश में राहत मिली है शनिवार को महानगर में सुभे बे रिमजीम बारिश होने की वज़े से कुछ लोग गर्मी से बचने के लिए बारिश में भीक कर लुप्त उठाने लगे तो वहीं कुछ बच्चों ने बारिश में भीकते वे सड़क पर जमा हुए बरसात की पानी में नहा कर गर्मी से रहत पाई इस दोरान शेहर में जल जमाओं की समस्या सामाने सी बनी रही रात बर होई बारिश से किसानों को भी कुछ सुकून जरूर मिला है धान की फसल को इस समय पानी की भरपूर आवशकता है लेकिन पानी न बरसने की वज़े से किसानों के खेत सूकने के कगार पर थे जिससे बीती रात हुई बारिश से कुछ राहत दे दिया है इस संबन्द में गोरप को न्यू सन्वादाता से बात करते हुए स्थानी लोगों ने कहा आल ऑल आधना, हानी खाय को वर्ण心 कि घोया करना फैय parte प्रप्राइस को छिर समयन का बात दें प्रांग इसला कि घर प्राद प्रादर प्रप्राउ पादी बनाते हैं और जो है कि गाहों पादी काम करते हैं पानी से बहुत फैदा मन्द हुआ है हम लोगा है बनकटा स्टेशन ने बहुत फैदा हुआ है पानी से बहुत ज्यादा बचत होगी बहुत ही रहात मिली है सर यह पानी तो जान लिए वाकई कुद्रत का करिस्मा है कि ताकि पानी इस तरह बहुत लोगों को सकून मिल गया है और इतना दिन से पानी नहीं हो रहा तो बाग इतना लोग से परसान थे पीड़ी से गर्मी से इसके वज़ा से आज बहुत ही सकून म लगने से दिक्कते आ रही हैं आवा गमन में लेकिन इससे यह फायदा है कि लोगों को दिलों में राहत मिल गई है और सबसे बड़ी बात ही है कि कम से कम इस सड़क का तो नाली नाला का सफाई इस तरह किया जाएक ताकि पानी ना रुक है एकदम सोने पर सुवागा है और किसानों के लिए तो समझे कि यह इतना लाबदायक है कि इस किसान इतने खुश रहेंगे कि इन से जादा इस से जादे खुशी किसी चीज में नहीं उनको मिलेगा बहुत बढ़िया हुआ कि मौसम मतलब मौसम इतना सुहाना हो गया है कि लोग गर्मी से बहुत रहात मिल गया है हम सर सिलाई का काम करते हैं